ओम शांति। शरीर का नाम प्रतिमा बजाज। लौकिक रूप से मैं एक डॉक्टर हूँ। रेडियो डायग्नोसिस में मैंने एमडी किया है। बचपन से ही ना मुझे स्पिरिचुअलिटी में बहुत इंटरेस्ट था। जब छः साल की थी मैं तो मिरर में जब अपनी इमेज देखती थी तो सोचती थी कि ये कौन है। मुझे लगता ही नहीं था कि ये मैं हूँ, पर मैं कौन हूँ ये मुझे समझ में नहीं आता था। और धीरे धीरे फिर बड़े होने लगी, स्पिरिचुअल और रिलीजियस बुक्स पढ़ने लगी, पर कॉन्सेप्ट्स की कोई क्लैरिटी नहीं हुई। फिर परिवार में देखती थी कि बहुत सारे देवी देवताओं की पूजा होती है और हर एक को भगवान माना जाता है, और समझ नहीं आता था कि एक्चुअल में भगवान है कौन, क्योंकि अंदर से मुझे हमेशा यही लगता था कि गॉड इज़ वन, पर which one ये नहीं समझ में आया। फिर जैसे जैसे और बड़ी हुई, फाइनली जब डॉक्टर बन गई तो तब देखती थी कि कितने सारे बच्चे जो पैदा होते हैं तो उनको पैदा होते से ही बहुत प्रॉब्लम्स होती हैं। किसी को कोई कंजेनिटल डिफॉर्मिटी है या बर्थ के दौरान कोई कॉम्प्लिकेशन हो गई, तो उन सब की वजह से वो लोग पूरी लाइफ बहुत सफ़र करते हैं। तो जो लॉ ऑफ कर्मा है वो भी मुझे उसकी एप्लीकेशन समझ में नहीं आती थी, क्योंकि लगता था कि इनका तो जन्म ही अभी हुआ है, इन्होंने कोई कर्म ही नहीं किया है जिसकी वजह से ये लोग इतना सफ़र कर रहे हैं। तो ये सब क्वेश्चंस जो मेरे मन में आते थे, इनके आंसर्स ढूंढते ढूंढते अराउंड फोर्टीन इयर्स बैक मैंने awakening with brahmakumaris TV program देखना शुरू किया। तो तब सिस्टर Shivani की बातों से बहुत सारी चीज़ों की क्लैरिटी हुई और फिर लगा कि ये ज्ञान में मुझे आगे जानना है, समझना है। तो जालंधर में यहाँ ग्रीन पार्क सेंटर में आकर मैंने कोर्स किया और तब से मैं यहाँ की दीदियों की, ब्राह्मण परिवार के सहयोग और पालना से पल रही हूँ। जब पहली बार मैंने ब्रह्मा बाबा का चित्र देखा, मुझे एक बार भी नहीं लगा कि ये कोई नया अनजान व्यक्ति है। मुझे ऐसे लगा मैं बहुत देर से इनको जानती हूँ, हालांकि मैंने लौकिक इन आंखों से कभी भी नहीं उनको देखा है, तो कभी भी परायापन नहीं लगा उनके साथ। और बाबा का तब से मैंने हाथ जो पकड़ा आज तक वही साथ में चला रहे हैं। और धीरे धीरे मैंने मुरली का अध्ययन करना शुरू किया, पढ़ाई पढ़नी शुरू की, ज्ञान को थोड़ा ज़्यादा समझना शुरू किया और मुझे अपने सारे क्वेश्चंस के आंसर्स मिल गए। कुछ भी ऐसा नहीं लगता जो मुरली में बाबा जवाब नहीं देते। कोई प्रश्न ऐसा नहीं है जो कि अब अनसॉल्व्ड है।
अब बाबा ने मुझे बहुत क्लैरिटी से समझा दिया कि मुझे करना क्या है। मुझे सिर्फ खुद पर अटेंशन रखना है एंड that is it. खुद पर अटेंशन रखना और खुद को ट्रांसफॉर्म कर कर अपनी ओरिजिनल संस्कारों में स्टेबलाइज करना है। और अगर मैं सोचूं कि ये बहुत डिफ़िकल्ट है तो वो नहीं, क्योंकि ये सब करने की पावर मुझे स्वयं परमपिता परमात्मा देते हैं। मुझे सिर्फ अपने आप नहीं करना है, पूरा पूरा सहयोग और पूरा पूरा साथ बाबा का साथ। और ये सब करते करते अब मैंने श्रीमत को अपनी लाइफ का रोड मैप बना लिया है। कुछ भी कॉम्प्लिकेशन नहीं, life has become absolutely simplified. सब कुछ क्लैरिटी है कि करना क्या है, क्या नहीं करना है। There are hardly any grey areas left now. Everything is very crystal clear कि मुझे क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। और जहाँ ज़रा सी भी कन्फ्यूजन होती है तो बाबा मुरली में समझा देते हैं। और अब धीरे धीरे जैसे मैं आगे बढ़ती जा रही हूँ, अपने परिवार का भी सहयोग मिलता जा रहा है, तो मुझे और और चीज़ों की पढ़ने के बाद तीन चीज़ों पे मैंने फोकस किया है कि मुझे तीन वर्ड्स पे ध्यान देना है और उनको अवॉइड करना है, ध्यान देकर अवॉइड करना है। और वो तीन वर्ड्स हैं वांट, वेस्ट एंड वेट। तो पहला है वांट, जिसको मैंने पूरा अपने दिमाग में फिट किया है कि मुझे नो वांट्स, कि मुझे किसी से कुछ नहीं चाहिए। क्योंकि जैसे ही मेरे मन को ये इच्छा होती है कि मुझे किसी से कुछ चाहिए और वो फुलफ़िल नहीं होती है तो सफरिंग बिगिन होती है। और मैं किसी से कुछ नहीं चाहती क्योंकि मेरी सारी नीड्स बाबा पूरी करते हैं। और दूसरा, क्योंकि मेरे मन में अब वांट्स नहीं रही तो कोई एक्सपेक्टेशंस ना होने की वजह से अब वेस्टेज बहुत कम हो गई है। तो उससे संकल्पों की, वर्ड्स की और एक्शंस सब में वेस्टेज बहुत मिनिमल हो गई है। टारगेट है ज़ीरो तक पहुंचना। और थर्ड, क्योंकि वांट्स कम है, वेस्टेज कम है, तो मुझ आत्मा पर वेट भी कम होता जा रहा है और मैं आत्मा बहुत बहुत हल्का और लाइट महसूस करती हूँ। तो अब मेरी सिर्फ इतनी शुभ आशा है कि जो मैंने यहाँ आकर बाबा से, अपने परिवार से जो कुछ भी पाया है, वो हर मनुष्य जो इस सृष्टि पर है वो सब ये सब बाबा का ज्ञान, प्यार और पालना पाएँ और आनंदमय सुखमय जीवन बिताएं और हम सब मिलकर इस धरती को स्वर्ग बनाएं। ओम शांति।